हेलो फ्रेंड तो चलिए आज मैं MOHAN THAL बना रही हूँ। तो MOHAN THAL के लिए देखिए मैंने 200 ग्राम बेसन को छान के ले लिया है और दूध लिया है। मैंने चम्मच दिखाया कि आप बड़ा वाला चम्मच हो तो ये बड़ा वाला टी बी एस पी बोलते हैं, उससे मैंने तीन चम्मच दूध लिया और तीन चम्मच मैंने घी लिया है। दोनों तीन तीन चम्मच लिया। अगर आपके पास जो ब्लैक वाला दिखाई स्पून नहीं है तो बड़ा चम्मच ले सकते हैं, उसे टी टी बी एस पी बोला जा सकता है। इसलिए मैं इस घर वाले से दिखाई हूँ। तो तीन चम्मच मैंने घी लिया, तीन चम्मच मैंने दूध लिया और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसे ढक के मैं रख दूँगी आधे घंटे के लिए। देखिए मैंने मिक्स कर दिया, मैं आधे घंटे के लिए रख दी। आधे घंटे के बाद मैंने देखिए इसे क्या कर दिया है, मैं इसे दूसरी बाउल में खाली करूँगी। इस बड़ी वाली बाउल में क्या करूँगी, मैं इसे छन्नी में छानूँगी। बड़ी बाउल में छन्नी में छानूँगी। इससे क्या होता है, देखिए MOHAN THAL में मोटी बेसन आती है, पर घर में मोटी बेसन तुम कर नहीं सकते, तो मार्केट का जो खरीद का बेसन लाते वही लीजिए। और जैसे मैंने बताया नम दूध और घी डाल के करने को वैसे करिएगा, है ना। और आधा घंटा रख दीजिएगा तो एकदम रावा के जैसे देखिए मोटी निकल गई। तो फिर इसे क्या करना, आधा घंटा मिक्स करने के बाद छन्नी से अच्छे से छान लेंगे। तो देखिए मैंने इसे छाना, उतना ऊपर बच गया। फिर इसे भी थोड़े थोड़े हाथों से अच्छे से इसे छानेंगे, जो थोड़ा बच जाएगा ऊपर से फिर उसे डाल देंगे। तो ये थोड़ा बच गया, मैं ऊपर से डाल दूँगी, इसे फेंकना नहीं है, उसी में डाल दीजिए। तो अच्छे से मैंने उसे मिक्स कर लिया। इसके बाद मैं इसे साइड में रख लूँ। तो देखिए रावा के जैसे मोटी हो गई है। मैंने 200 ग्राम बेसन था मैं तो पौने दो सौ यहाँ मैंने घी लिया है, मतलब 175 ग्राम मैंने घी लिया है और 200 ग्राम बेसन लिया है। अब उस बेसन में ही, घी में ही बेसन और घी को अच्छे से मिक्स करेंगे। मेरा गैस चालू है पर लो है, और इसे लगातार चलाएँगे। कम से कम इसे 8 से 10 मिनट तो लगता है। हाँ, मीडियम और लो के बीच में, हाई मत रखिएगा, मीडियम और लो के बीच में आपका गैस का फ्लेम रहेगा और लगातार हाथ चलाइएगा। बीच बीच में अगर बगल में कोई काम हो तो करिएगा, पर दूर मत जाइएगा, इतना याद रखिएगा। और मैं इसे लगातार चलाते हुए 8 से 10 मिनट अच्छे से कुक करूँगी, तो फिर जाके ये पकेगा। और इतनी ही क्वांटिटी आप रखिएगा, अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो डबल करिएगा, पर ये बहुत अच्छी MOHAN THAL बनती है। तो देखिए मैंने यहाँ थोड़ी सी कलर डाल दिया। आपके पास अगर केसर हो तो केसर डाल दीजिए दूध में भिगो के, पर मैं थोड़ी सी येलो कलर डाली हूँ, उससे थोड़ी सी कलर आ जाएगी येलो कलर पर, डार्क कलर हो जाएगी, तो मैंने वो डाल दिया। और इसे लगातार मेरे को 4 से 5 मिनट हो गया, अब लगभग टाइम हो गया। तो देखिए इसे कुक करते करते मेरी डार्क हो गई है, मतलब लगातार 8 से 10 मिनट इसे कुक किए ही थे, तो ये इतनी अच्छी हो गई कि मेरी रेडी हो गई है। देखिए कलर एकदम चेंज हो गया, तो ये रेडी हो गई। और ये देखिए मैं इसे क्या कर रही हूँ, उठा के अलग रख दूँगी स्टैंड पे, और इसे बीच बीच में चलाइएगा, इसे ठंडा करना है हमें, ज़्यादा नहीं, पर ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी ठंडा। तो देखिए मैंने एक अलग से कढ़ाई ले ली, यहाँ मैंने लिया 250 ग्राम शक्कर।
ढाई सौ ग्राम शक्कर में मैंने लिया है दो सौ ग्राम पानी। अगर आपको मीठा कम पसंद है तो थोड़ा शक्कर कम कर सकते हैं, पर मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम शक्कर और दो सौ ग्राम पानी। अगर आपको 200 ग्राम शक्कर लेना है तो आप पौने दो सौ पानी ले सकती हैं 200 ग्राम शक्कर में। अगर आपको मीठा कम लेना है तो, ज़्यादा लेना है तो आप ले सकती हैं, पर कम लेना है तो एक नहीं, करेक्ट इसका यही होता है मेजरमेंट। और मैं यहाँ आपको तार चेक करके दिखा रही हूँ कि कैसे चेक होता है, पर याद रखिए इसकी मेन चीज़ होती है तार। अगर इसकी तार अच्छे से नहीं बनी चाशनी की, मतलब ये कि एक तार भी नहीं, दो तार भी नहीं, यहाँ डेढ़ तार चाहिए। एक तार बन गया तो अच्छे से सेट नहीं होगा, दो तार बन गया तो वो कटेगा नहीं, फूट जाएगा, टूट जाएगा, पूरी अच्छे से बनेगी नहीं वो। इसकी डेढ़ तार होती है, मतलब डेढ़ तार में मतलब एक तार पूरा बनेगा, एक बनेगा टूट जाएगा, बनेगा टूट जाएगा, ऐसे हमें तार। अगर जब लगे कि हमारा डेढ़ बनने वाला है, वहाँ गैस लो करिए तो गैस बंद कर दीजिए, नहीं तो जरा सा चाशनी चढ़ जाएगी तो चाशनी बिगड़ जाएगी। तो हमारी चिपक रही थी, नहीं दिख रही थी पूरी, पर मैंने चिपकी तभी मैंने पूरा किया, क्योंकि मिठाई बनने के बाद अगर बेकार ना हो। ये बेसन के है पर बहुत अच्छी लगती है, इसके आगे कोई kajukatli, mawa barfi, हर mithai fail, इतनी यमी लगती। तो मुझे लगा कि नहीं हुआ है तो फिर मैंने गैस चालू कर दिया, मैंने गैस बंद कर दिया था। चालू करके एकदम लो फ्लेम रखी हूँ, फिर मैं आपको चेक करूँगी। बगल में कटोरी में पानी रखे, हाथ जलता है तुरंत पानी में डालिए, थोड़ा सा चिपक गर्म लगता है, हाथ भी गरम गरम चाशनी हमें टेस्ट करना है तो लगेगा, तो मैं गर्म पानी में, सॉरी कटोरी में पानी रखे, उसमें मैं हाथ डाल के हूँ, फिर बहुत गर्म होना था, फिर मुझे वो करता। अब डेढ़ बनने पाया है, जैसे लगे कि एक तार बन गया है, एक आधा बन रहा है, टूट रहा, तो ये होता है, मतलब डेढ़ बनेगा तो समझिए कहाँ MOHAN THAL की मैं नहीं होती। तो मेरा एक बन गया था और एक में आधा था, मतलब मेरे को दो तीन बार लगा गैस को बंद करने में, चालू करने में, लेकिन मेन इसकी यही होती है, मेन इसकी चाशनी है। और ये मिठाई डेढ़ महीने तक, एक महीने डेढ़ महीने आराम से आप फ्रिज में रख के इसे खा सकते हैं। ये ऐसी मिठाई होती है कि मुंह में जाते ही पूरी घुल जाती, लगता ही नहीं कि ये बेसन है। तो ये देखिए मेरी अब जाके चाशनी रेडी हो गई, एक बन गई थी और एक बगल में बन रही थी, मतलब बहुत डिफिकल्ट हो रहा था, मतलब चेक करने में, गैस बंद करी थी, चालू करी थी, फिर मैंने गैस बंद किया, फिर मैंने चालू किया, तब जाके ये रेडी हो गई। तो अब जाके करेक्ट रेडी हुई थी। दो तीन बार मैं चाशनी की वीडियो इसलिए आपको ज़्यादा दिखा रही हूँ, थोड़ी वीडियो लंबी है। मेन इसका यही होता है, आप जल्दी मत करिएगा कि हाँ बन रहा बना, नहीं, डेढ़ बनना चाहिए तभी जाके क्लियर बनेगा। जब ये पूरी डेढ़ बन गई थी उसके बाद मैंने जाके यहाँ बनाया था। मुझे ज़रा से मैं हाथ में चिपक रहा था, फिर मैं पानी में डाल रही थी, फिर चिपक रहा था, फिर पानी में डाल रही थी, लेकिन हाँ ये बना बहुत अच्छा था। तो अब जाके हमारी डेढ़ तार की चाशनी रेडी हुई, एक बन गई थी, एक टूट रही, आधा टूट रही थी। देखिए बगल में दिख रहा ना, एक बना है, एक आधा टूट रहा है, एक बना है, एक आधा टूट रहा है। उसके बाद क्या करेंगे, जो हमारा बना था पहले से घी में भुना हुआ बेसन, चाशनी उसी में तुरंत डालेंगे, नहीं तो शक्कर बन जाता है। तुरंत चाशनी डालिए और वहाँ इलायची पाउडर डालिए और फिर इसे अच्छे से मिक्स लगातार चलाइएगा। जब इसे लगातार चलाएंगे ना तो पूरा ये सूख जाएगा, एकदम सूख जाएगा।
बस थोड़ी सी गौर से आपको देखना है, नहीं तो ये ये इतनी अच्छी मिठाई है, इतनी अच्छी ना कि इसके आगे कोई मिठाई हो ही नहीं सकता। फिर देखिए इसके बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स करके रावा जैसे हो जाएगा पूरा। देखिए अब आप बोलेंगे कि कैसे MOHAN THAL बना है भाई। रुकिए भाई रुकिए, मैं भी बता रही हूँ आपको, टेंशन मत लीजिए। मैंने यहाँ डाला है पर हाँ तीन टी बी एस पी उसी चम्मच से मैंने दूध डाला है, उसी चम्मच से मैंने तीन चम्मच दूध डाला। बस कुछ नहीं करना, हमें अच्छे से मिक्स करना है, थोड़ी सी सॉफ्ट करना है इसे, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी, इतना कि सेट हो जाए हमारा। तो मैं मिक्स करते करते इसे सॉफ्ट कर दूँगी तो ये लगेगा कि हाँ ये सेट हो गया। पर कच्चा दूध नहीं, गर्म किया हुआ जो ठंडा हो गया होगा दूध रूम टेम्परेचर पर चलेगा, पर उबला हुआ दूध चाहिए। तो देखिए मैंने मिक्स कर दिया तो फिर हो गया ना एकदम डो के जैसे रेडी, जैसे पहले था वैसे हो गया ना। अब इसे मैंने क्या किया, एक टीन ले लिया, केक का ही मेरा टीन है, आप चाहे तो थाली में ले लीजिए, आप चाहे प्लेट में ले सकते हैं, पर ये बहुत अच्छा रहता है। मैंने टीन में बटर पेपर लगा दिया, उसके बाद पूरा मैंने यहाँ डाल दिया अपना मिठाई और इसे स्पेचुला से अच्छे से सेट करिए बराबर। और हाँ याद रखें, कम से कम इसे आठ से दस घंटा लगा था रूम टेम्परेचर पर। मैंने तो भाई रूम टेम्परेचर पे इसे सेट किया। अगर आपके जगह गर्म है, बहुत गर्मी है, तो आप थोड़े देर के लिए चार पाँच घंटा रूम टेम्परेचर पर करिए, लगे कि नहीं सेट हो रहा तो फ्रिज में रख सकती है। पर सबसे अच्छा मिठाई टेस्ट सेट होती है, सॉरी सेट होती है रूम टेम्परेचर पर, यानी बाहर। मैंने पूरा यहाँ सेट करने के बाद अच्छे से स्पेचुला से ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल दी, मतलब वही पिस्ता स्लाइस जाएगा और बादाम का स्लाइस, ऊपर से थोड़ा सा रोज़ पेटल डाली। आपको डालना हो तो डालिए, नहीं डालना हो मत डालिए, पर मैंने आपको दिखाने के लिए डाला कि मार्केट वाले ऐसे बनाते हैं, तो मैंने रोज़ पेटल डाला, अच्छे से सेट किया। अब मेरा तो अभी थोड़ी सी बारिश के मौसम है तो आराम से पाँच घंटे में सेट हो गया था। फिर मैं आपको कट करके दिखाऊंगी, सच में पाँच घंटे पाँच घंटे मेरा सेट हो गया था। अगर आपके पास टाइम हो तो पूरी नाइट रखिए, बहुत अच्छा सेट होता है, कम से कम आठ घंटा। गर्मी हो, ज़्यादा दिक्कत हो, नहीं सेट हो रहा तो फ्रिज में रख सकते। पर ये ऐसी मतलब पूरी ओरिजिनल, एक टिप्स भी मैंने नहीं हटाई, पूरी ओरिजिनल मैंने आपको वीडियो दिखाया। तो ये देखिए हमारी बन के एकदम रेडी हो गई ना MOHAN THAL। यहाँ क्या करना आपको बटर के सहायता से, इसलिए बटर की साइज़ बड़ी चाहिए, बटर पेपर की, सॉरी बटर पेपर की साइज़ बड़ी चाहिए। धीरे धीरे हल्के हाथों से इसे मैंने निकाला, नहीं तो बहुत जल्दी टूटता है। फिर इसे आपको जितनी बड़ी साइज़ चाहिए उतने अच्छे से नाइफ से उतनी साइज़ के आप काट लीजिए। मैंने जैसा लगा मुझे उसी साइज़ का मैंने काटा। तो पहले मैंने चार भाग किया, उसके बाद मैंने कर दिया, जैसे आपको लगा कि बड़ा करो छोटा करो, मैंने पांच सेट कर लिया। उसके बाद आपको बड़ा छोटा, मैंने बोला घर में ही तो करना है तो मैंने थोड़ा ये किया, लेकिन सेम देखिए साइज मार्केट वाला ही मैंने बनाया है। और ये बहुत यम्मी और टेस्टी लगती है। मैं आपको एक उठा के दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी बनी है। तो ये देखिए हमारी MOHAN THAL हो गई ना। तो चलिए फ्रेंड, ये देखिए मेरी MOHAN THAL बन के रेडी हो गई। मैं इसे फ्रिज में रख दूंगी, लगभग जितने दिन चले, दस दिन बारह दिन, इससे ज़्यादा बचता ही कहाँ है। लेकिन हाँ फ्रेंड, मैं आपको एक से एक अब त्यौहार आने वाली है, मैं आपको मिठाई बताऊंगी, आप ट्राई ज़रूर करिएगा, कसम से आप बोलेंगे कि हाँ ये मिठाई है ओरिजिनल। और तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ।